Pole dancing, kick boxing, horse riding, shooting जैसी एडवेंचरस चीज़ों में इंटरेस्ट रखने वाली टीना ने लॉकडाउन फेज में खुद को फंक्शनल और वेट ट्रेनिंग से स्विच करके योगा करना स्टार्ट कर दिया था। उनका निकनेम टिंजी है और तनिषा दत्ता उनका रियल नेम है। कहाँ से बिलोंग करती है Tina Datta और क्यों उनका नाम इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सीज और इतने सारे लव अफेयर्स में पड़ा रहता है? Tina Datta की लाइफ से जुड़ी उनकी एजुकेशन, अर्ली लाइफ, रिलेशनशिप्स और उनकी अब तक के करियर से जुड़ी सारी अनजानी बातें जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। बट उससे पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, जिससे आपको मेरे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके। Tina Datta का जन्म 27 नवंबर 1991 को कोलकाता, वेस्ट बंगाल की एक बंगाली हिंदू फैमिली में हुआ था। उनकी फैमिली में उनके फादर तपन कुमार दत्ता और माँ मधुमिता दत्ता के अलावा उनके एक बड़े भाई भी है देवराज दत्ता। टीना कहती है कि वैसे तो हर लड़की अपने फादर के ही क्लोज होती है, जो कि बचपन में टीना भी हुआ करती थी, पर बड़ी होते होते वो अपनी माँ के ज्यादा क्लोज आ गई और उनकी माँ से वो एक भी चीज शेयर किए बिना नहीं रह सकती। वो कहती है कि उनके करियर में उनके पेरेंट्स ने उन्हें सबसे ज्यादा सपोर्ट किया है। उन्होंने अपनी अर्ली स्कूलिंग बेहाला कोलकाता में मेघमाला रॉय एजुकेशन सेंटर से की, जिसके बाद उनका कोलकाता के Saint Paul's boarding and day school में एडमिशन करवा दिया गया था। स्कूलिंग खत्म हो जाने के बाद उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा से इंग्लिश ऑनर्स में डिग्री हासिल की। टीना की एक्टिंग जर्नी की शुरुआत बहुत ही छोटी उम्र में हो गई थी और तब से लगातार वो अपने काम से लोगों का दिल जीत रही है। पहले बात कर लेते हैं उनकी मूवीज की। तो टीना ने काफी छोटी उम्र में, केवल 6-7 साल की उम्र में फिल्मों में एक्ट करना शुरू कर दिया था और 1997 की एक बंगाली फिल्म पिता माता संतान उनकी डेब्यू मूवी थी और इसमें टीना एक चाइल्ड रोल में देखी गई। इसी साल वो एक और बंगाली फिल्म 10 नंबर बारी में भी नजर आई। साल 2003 में उन्होंने दो और बंगाली फिल्म्स की थरक और चोखर बाली, जिनमें से Chokher Bali national level hit movie मानी जाती है और इस मूवी में टीना एक्ट्रेस ऐश्वर्या राय के अपोजिट नजर आई थी। अब तक ये सभी बंगाली मूवीज थी जिनमें टीना को देखा गया था, पर साल 2005 में उन्हें डायरेक्टली ही एक बॉलीवुड मूवी में देखा गया और ये मूवी थी परिणीता, जिसमें उन्होंने यंग ललिता रॉय का रोल प्ले किया था। साल 2008 में उनकी एक और बंगाली मूवी आई चिरोदिनी तुमी जे अमर। उनके टेलीविजन करियर की बात करें तो उन्होंने 1996 में निवेदिता नाम के एक टीवी शो से चाइल्ड एक्टर बतौर अपने करियर की शुरुआत की थी। इसके बाद वो साल 2007 में बंगाली शो खेला में हिया और सायरा के रोल में नजर आई और उसके बाद 2008 के शो दुर्गा में कुमकुम रॉय चौधरी के रोल में। पर टीना को साल 2009 में अपने पहले ही हिंदी टीवी डेब्यू शो उतरन से इच्छा भारती सिंह बडेला के रोल ने नेशन वाइड पॉपुलैरिटी दिला दी और ये शो 2015 तक ऑन एयर रहा। ये टीना की लाइफ का वो शो था जिससे उन्हें सभी लोग जानने लगे थे। इसी साल वो एक सुपर टीवी शो कोई आने को है में परोमिता रॉय के रोल में देखी गई थी। इन सभी टीवी शोज के अलावा Tina box cricket league, fear factor, Khatron Ke Khiladi, Shanu, Daayan, comedy classes, comedy nights Bachao जैसे कई पॉपुलर टीवी शोज का हिस्सा भी रह चुकी है। मूवीज और टीवी शोज के अलावा टीना नक्सलबाड़ी वेब सीरीज का भी हिस्सा रह चुकी है, जो साल 2020 में जी फाइव प्रीमियम पर रिलीज की गई थी। इसमें उन्होंने केतकी नाम का एक किरदार निभाया था। पर इतना अच्छा करियर स्टार्ट और इतने अच्छे शोज और मूवीज का पार्ट होने के बाद भी टीना की लाइफ में कंट्रोवर्सीज ने कभी पीछा नहीं छोड़ा। उतरन शो के दौरान टीना का नाम इस कंट्रोवर्सी में पड़ा कि उनके उनके को स्टार्स रश्मि देसाई और श्रीजिता दे के साथ शो के दौरान काफी लड़ाइयां होती थी। दरअसल शो के दौरान टीना ने ये बोल दिया था कि उतरन शो की स्टोरी उनके अराउंड ही घूमती है, जिस पर ये सारी लड़ाई हुई। शो में उनके कैरेक्टर का नाम मीठी था और रश्मि का तपस्या। टीना की इस बात पर श्रीजिता का कहना था, किसी भी शो की स्टोरी कभी एक एक्टर के भरोसे नहीं चलती, बल्कि सब एक्टर्स का इन्वॉल्वमेंट ही किसी शो को सक्सेसफुल बनाता है। और टीना का ये सब कहना श्रीजिता ने बहुत ही बचकाना बिहेवियर बताया था। आपको क्या लगता है इस बारे में, कौन गलत था और कौन सही, कमेंट जरूर करें। वैसे बाद में ये भी रूमर्स थे कि टीना और रश्मि को कॉमेडी नाइट्स थ्री का तड़का शो होस्ट करने के लिए बुलाया गया था, पर दोनों ने एक साथ शो होस्ट ही नहीं किया और रश्मि तभी स्टेज पर आई जब टीना वहां से चली गई। पर टीना ने इन सब बातों पर ये बोला था कि उन्हें रश्मि के आने जाने के बारे में कुछ पता नहीं था और वो दोनों एक दूसरे के साथ अच्छी रिलेशनशिप शेयर करती है। ये तो हुई एक शो की बात। बाद में 2019 में डायन शो के दौरान टीना ने अपने को स्टार मोहित मल्होत्रा पर सेट्स पर सेक्सुअली इंडल्ज होने की एलिगेशंस लगाई थी, जिन एलिगेशन से मोहित ने साफ इनकार कर दिया था। बाद में उन्होंने सीरियल के प्रोड्यूसर से बात करके ये एलिगेशंस रिजॉल्व की थी। इसके अलावा 2014 में टीना ने एक फेसबुक पोस्ट के जरिए उनके साथ ट्रैवल कर रहे एक पैसेंजर के लिए लिखा था कि वो उन्हें गलत तरीके से टच कर रहा था, जिस पर एयरलाइन स्टाफ ने भी उनकी मदद नहीं की और शिकायत के बाद भी उनके साथ बहुत कैजुअल बिहेव करते रहे और एयरलाइंस ने उस आदमी के अगेंस्ट एक्शन लेने के बजाय टीना को ही दूसरी सीट ऑफर कर दी थी। टीना की इन सब कंट्रोवर्सीज के बारे में आपका क्या मानना है, आप अपना ओपिनियन कमेंट जरूर करें। वैसे इन कंट्रोवर्सीज के बाद भी टीना ने अपनी एक्टिंग से हमेशा सबको इम्प्रेस किया है और अपने करियर लाइफ में वो दस पंद्रह अवार्ड्स भी जीत चुकी है, साथ ही काफी बार नॉमिनेट भी की जा चुकी है और वो Grih Shobha, Enlighten India magazine, Bigg Boss Times जैसी मैगजीन के कवर पेज पर भी अपनी जगह बना चुकी है। साथ ही उनका नाम Times of India most desirable women की लिस्ट में साल दो हज़ार उन्नीस में नाइनटीन्थ रैंक पर रहा था। टीना की रिलेशनशिप के बारे में बात करें तो उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि वो एक लड़के से रिलेशनशिप में थी जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से बिलोंग नहीं करते थे। उनके साथ उनका रिश्ता पाँच साल तक चला, पर वो अब्यूजिव रिलेशनशिप में थी। उन्होंने बताया कि पहले उनका रिश्ता बहुत अच्छा था, पर कुछ टाइम बीतने के बाद उनका बॉयफ्रेंड उन्हें दोस्तों के सामने मारने लगा था, जिसके बाद टीना का अपनी रिलेशनशिप से कॉन्फिडेंस टूटने लगा। फिर साल 2011 में वो एक सुपरवाइजिंग प्रोड्यूसर महेश कुमार जायसवाल से रिलेशनशिप में आई, जिनके साथ उनकी शादी के रूमर्स भी मीडिया में बहुत उड़े थे, पर टीना ने क्लैरिफाई कर दिया था कि उन्होंने उनसे शादी नहीं की है। बाद में उनका नाम परेश मेहता नाम के एक बिजनेसमैन के साथ भी जुड़ा ही था कि बिग बॉस में आते ही उनका नाम शालीन भनोट को डेट करने की लाइमलाइट में आ गया। बट इन सब रूमर्स को टीना ने डिनाई कर दिया और बस ये कहा कि वो सब जस्ट फ्रेंड्स है और ये सारी बातें बस रूमर्स हैं। टीना का ये भी मानना है कि वो अपनी इंडस्ट्री से जुड़े किसी भी लड़के को डेट नहीं करेंगी। इसका रीजन वो बताती है कि इस इंडस्ट्री से जुड़े लोगों में इनसिक्योरिटीज बहुत होती है जो बाद में डाइवोर्स का रीजन बन जाती है। करंटली टीना को जय भानुशाली के अपोजिट सोनी टीवी के शो Hum Rahein Na rahein Hum में कास्ट किया गया है। ये एक रोमांटिक ड्रामा शो है जो टर्किश ड्रामा इस्तानबुलु गेलिन का रीमेक है। आपको ये शो कितना पसंद आ रहा है कमेंट जरूर करें और आप अपनी नेक्स्ट सेलिब्रिटी रिक्वेस्ट भी कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे जरूर बताएं। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.